नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. कल रात के bigg boss OTT के एपिसोड की बात कर लेते हैं, जहां पर एंजल वर्सेस डेविल वाला टास्क हुआ था, जिसमें कि सो कॉल्ड शास्त्र की ज्ञाता, so called astrologer and so called doctor यानी कि BEBika धुर्वे उर्फ जनार्दन की बेटी, लेकिन एक्चुअली में ये सो कॉल्ड एस्ट्रोलॉजर या ये जो है डेंटिस्ट वगैरह, ये एक्चुअली में है एक डेविल, एक शैतान। और कल इस शैतान को अनलीश कर दिया इसने बिग बॉस ने और भर भर करके डेविल पंक्ति दिखाई है इसने Bebika ने, और डेविल पंक्ति को ब्लाइंड सपोर्ट भी करा है भट्ट की बेटी ने। एक भट्ट की बेटी है और एक जनार्दन की बेटी है, मतलब ये नेपोटिज्म वाले कोटे से आए हुए लोग हैं। और बिग बॉस ने अब तक इस सीजन के अंदर इन दोनों को भर भर के हर चीज़ का लाइसेंस दिया है। इनफैक्ट Pooja Bhatt उर्फ भट्ट हाउस की मालकिन उर्फ भट्ट की बेटी, जो कि कल लाइव फीड के थ्रू पता चला कि मैडम जो है वो मेडिकल ट्रीटमेंट के बहाने बाहर जाती हैं और थोड़ी देर के बाद ये भट्ट की बेटी वापस आती है, नॉमिनेशन टास्क होती है और बिग बॉस घर वालों को वार्न कर देता है कि Pooja Bhatt बाहर गई है, इसके बारे में कोई बात नहीं करेगा, किसी को पता नहीं चलना चाहिए। एक तरफ सलमान खान ने सैटरडे को कहा था कि शो स्क्रिप्टेड नहीं होता है, शो में जो कुछ होता है वो कंटेस्टेंट खुद करते हैं, तो क्या ये ये जो डेविल वाली टास्क थी इसके लिए ये, आ, ये जनार्दन की बेटी ने खुद एप्लीकेशन लिखी थी क्या कि बिग बॉस प्लीज़ हमें डेविल बनना है, डेविल टास्क कराओ? या जो संडे को हमने देखा था वो रोस्टिंग वाला जो सेगमेंट था, क्या वहाँ पर फुकरा और एल्विश गए थे बिग बॉस के सामने धरना देने की हमें रोस्ट खेलना है, रोस्ट रोस्ट खेलना है प्लीज़? तो जैसे जैसे सलमान बोलता है ना कि शो स्क्रिप्टेड नहीं है और शो में कुछ भी बाहर से कंट्रोल नहीं होता है, अगले ही एपिसोड्स में कुछ ऐसा हो जाता है कि सलमान की बातें गधे की लातें साबित हो जाती हैं। खैर, इससे पहले कि मैं फ्लो फ्लो में भूल जाऊं, आपको बताना चाहूँगा कि वीडियो को लाइक कीजिएगा और कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब भी। और हाँ, अगर आप रमी सर्कल खेलते हैं या फिर पैसे कमाना चाहते हैं उसके थ्रू, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है रमी सर्कल का, जिसमें आप मेरा कोड यूज़ करके अगर यूज़ करेंगे, डाउनलोड करेंगे, खेलेंगे तो आपको welcome bonus भी मिलेगा और एक्स्ट्रा पैसे भी आप कमा सकते हैं और थोड़ा मेरा भी फायदा हो जाएगा। तो प्लीज़, अब आप जानते हैं कि भैया यूट्यूब पर ग्रो करना है तो भाई प्रमोशन वगैरह तो हमें करना पड़ेगा। हो सकता है कि शायद आपको बुरा लगे कि डीएसके आप इन चीज़ों के अगेंस्ट बोला करते थे, अब आप इन्हीं चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन क्या करें, आपको पता है यूट्यूब मेरे पीछे हाथ धोकर के पड़ चुका है और मुझे भी भैया ग्रो करना है। तो प्लीज़ अगर आप रमी सर्कल वगैरह खेलते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है रमी सर्कल का, मेरा कोड यूज़ करेंगे, welcome bonus वगैरह आपको मिल जाएगा और दो हज़ार का एक्स्ट्रा बोनस तो है ही सही वहां पर। तो भैया खेलिए अगर आप खेलते हैं तो। हाँ, इस खेल में वित्तीय जोखिम की संभावना रहती है और इस खेल की आदत लग सकती है, तो भैया खेलें थोड़ा ध्यान से। और हाँ, अगर आप रमी सर्कल खेलें तो हमारी लिंक से ही डाउनलोड करके खेलें, ठीक है, आपका भी फायदा होगा और हमारा भी फायदा हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बिग बॉस ओटीटी में कल ये एंजल वर्सेस डेविल वाली टास्क होती है, जहां पर कि ये Bebika ने पुश करा इसको Manisha को। अब ये Manisha जो है वो हग करने गई थी और हाँ, ये जो एंजल्स थे इनके लिए कुछ रूल्स थे कि ये किसी चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते, हर चीज़ का जवाब देना पड़ेगा और ये रो नहीं सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ये टास्क अनाउंस होती है, फॉर अ चेंज यहाँ पर अविनाश की जगह अभिषेक जो रहता है वो टास्क पढ़ता है और हम देखते हैं कि टास्क शुरू भी नहीं हुई थी, अभिषेक ने चिट्ठी पढ़ी ही थी कि वहीं पर ये Bebika के अंदर का जो डेविल था वो वहीं पर बाहर आ जाता है और एक जोर से वो पुश करती है इसको Manisha को। हालांकि ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं ये थोड़ी सी ब्लरी इमेज है, थोड़ा वीडियो क्वालिटी वहां पर थोड़ा सा आई थिंक इतना बेटर नहीं था, तो यहाँ से ये पुश करना शुरू करती है। इसके बाद तो Bebika ने मतलब सारी हदें पार कर दी। उसे लग रहा था कि वो वाकई में एक डेविल है और एक्चुअली में Bebika जो है वो डेविल ही है। और जिस तरह से वो पुश कर रही थी, आपको फिजिकल नहीं होना था। अरे ये मैंने क्या बोल दिया भाई साहब, ये Bigg Boss में फिजिकल होना, धक्के देना, उसके बाद विनर बन जाना, फिर जो आदमी विनर बना धक्के मार करके लोगों को, उसे लोग गोट बोलते हैं, हिस्टोरिकल विनर बोलते हैं। मैं किसकी बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ सिद्धार्थ शुक्ला की। सिद्धार्थ शुक्ला अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन ये जो Bigg Boss के अंदर हिंसा, पुश करना, धक्कम धुक्की, इस प्रथा की शुरुआत तो सिद्धार्थ शुक्ला ने ही करी। आयरनी की बात यह है कि वो लोग जो सिद्धार्थ शुक्ला के हिंसा को, धक्के मुक्के को जस्टिफाई करते थे, उन्हीं लोगों ने Bigg Boss 15 में प्रतीक सहजपाल को अपना फेवरेट बना लिया। और प्रतीक सहजपाल को जब उठा करके पटक दिया था कुंद्रा ने, और एक टास्क के दौरान तो इसने कुंद्रा ने प्रतीक के घुंघरू तोड़ दिए थे, तो सब लोग बोलने लगा अरे हिंसा कैसे हो गई, हिंसा कैसे हो गई, kick this Kundra out from Bigg Boss. मतलब ये है फैंस का दोगलापन। एक सीजन में हिंसा करने वाले को ब्लाइंडली जस्टिफाई किया और एक सीजन के बाद हिंसा, अरे हिंसा गलत है, हिंसा गलत है। एंड जैसा कि कहा जाता है कि भैया Bigg Boss या फिर जो सिनेमा है वो हमारे समाज का रिफ्लेक्शन है, it's a mirror of our society. तो जब फैंस एक सीजन में हिंसा को सपोर्ट करते हैं, एक सीजन में हिंसा के अगेंस्ट हो जाते हैं, तो Bigg Boss वैसा क्यों ना करे। Bigg Boss ने एक सीजन में हिंसा करने वाले को ट्रॉफी पकड़ा दी, लेकिन Bigg Boss 15 में जब कुंद्रा हिंसा करता है तो सलमान और मेकर्स को कोई फर्क नहीं पड़ता। बट उमर रियाज, जिसको कि एक बार पर्पसली पूल में धक्का दे दिया था, वो सुबक्कड़ कुंभकर्ण कौन था वो, सिम्बा सिम्बा, तो सलमान ने कुछ नहीं करा। लेकिन जब उमर रियाज का और प्रतीक का कुछ हुआ था आपसी द्वंद्व, जहां पर एक धक्का दे दिया था इसने उमर ने प्रतीक को, तो भाई कैसे फिर उमर को बाहर निकाल दिया गया था, ये आपने देखा है। तो जैसे फैंस एक सीजन में हिंसा को सपोर्ट करते हैं, अगले सीजन में हिंसा के अगेंस्ट हो जाते हैं, वैसा ही Bigg Boss है। फिर ऐसे फैंस उठ करके Bigg Boss को ब्लेम करते हैं, अरे यार Bigg Boss तो दोगला है, Bigg Boss ऐसा है। फैंस तुम लोग खुद क्या हो, सिद्धार्थ शुक्ला हिंसा करे तो सही, करण कुंद्रा हिंसा कर दे तो गलत, आसिम पर हिंसा हो तो मजे लेते हो, अरे चुसलेट को हिला दिया, फेंक दिया हिमालय ने। लेकिन आपके फेवरेट पॉटिक के ऊपर जब हिंसा हो जाए तो बेचारा प्रतीक, बेचारे पे हिंसा हो गई, घुंघरू फोड़ दिए, इना चौल पे।
उमर रियाज के ऊपर हिंसा करे सिम्बा तो सही है, लेकिन उमर और प्रतीक के बीच में कुछ हो जाए तो उमर को बाहर कर दिया जाता है। ये दोगलापन है बिग बॉस का और यहाँ दोगलापन फैंस का भी निकल निकल करके आता है। कल कई सारे लोग कह रहे हैं कि भैया Manisha के साथ गलत हुआ, गलत हुआ, गलत हुआ। गलत तो हुआ है, लेकिन क्या इस गलत के ऊपर बिग बॉस ने कोई एक्शन लिया? जी नहीं। और आप ये सोचिए भी मत कि वीकेंड पर कोई एक्शन होगा, बिकॉज ऐसा कुछ होने वाला है नहीं। अगर एक्शन होना होता तो ऑन द स्पॉट हो जाता। अब यहाँ पर ना एक चीज़ और अच्छे से मैं हाईलाइट कर देना चाहूँगा, वो है Pooja Bhatt का एकदम घटिया संचालन। ये Pooja Bhatt जो कि भट्ट की बेटी हैं, इंडस्ट्री में तीस साल रही हैं, बहुत एक्सपीरियंस है, निकोटेक्स चबाती रहती हैं, याम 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 याम, दूसरों को बहुत ज्ञान देती है ये Pooja Bhatt की। यार छोटी छोटी बात पर आप आर्ग्यूमेंट करते हो, be mature, be civilise, be gentle. Pooja Bhatt को अभिषेक के मुंह से कुछ भी वर्ड निकलते हैं तो वो क्रास लगते हैं, छोटी सोच लगती है। आयरनी ये है कि भट्ट की बेटी को जनार्दन की बेटी की चिल्लाना, चीखना, पागलपंती करना, पर्सनल जाना, ये चीज़ें भट्ट की बेटी को कतई दिखाई नहीं देती हैं। तो जितनी गलत ये Bebika और जनार्दन की बेटी है ना, उतनी ही गलत ये भट्ट की बेटी भी है। और मुझे लग रहा है कि भट्ट की बेटी, जनार्दन की बेटी और जिया शंकर, जिसने कि पानी में साबुन मिला दिया था, ये तीन जो है चुड़ैलें हैं बिग बॉस की। और इन तीनों में टक्कर लगी है, एक होड़ मची है कि कौन कितनी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की गिरी हुई हरकत कर सकता है। जिया सोच रही थी कि वो चुड़ैलपंती कर लेगी, उससे बड़ी चुड़ैल तो Pooja Bhatt है जो कि गलत को कभी गलत नहीं बोलती है और जस्टिफाई और कर देती है। और जनार्दन की बेटी तो खैर है ही एक नंबर की चुड़ैल। और जनार्दन की बेटी जो है Bebika, ऐसे कंटेस्टेंट बिग बॉस को बहुत प्यारे लगते हैं। आपको पता होगा वो बिग बॉस बारह में मम्मा का शेर बच्चा, गंदगी मचाने वाली सुरभि को बहुत आगे लाए। फिर वो तंबोली की बच्ची, ये तंबोली की बच्ची जो थी इसे भी बहुत आगे तक बढ़ाया गया। एक दो एपिसोड में सलमान ने झाड़ दिया, लेकिन most of the time Salman Surabhi Rana को भी इग्नोर करता रहा। हाँ सुरभि बताओ तुम्हारे हिसाब से कौन सही, हाँ तंबोली तुम बताओ। और वो थी ना यार वो श्रीशांत वाले सीजन में, प्लीज बदतमीजी मत करो, मैं वो क्या था, सोमी और सबा कहाँ है बाय द वे ये सुरभि, ये तंबोली, सोमी, सबा और Romil Chaudhary, mastermind of Bigg Boss बारह, कहाँ हैं ये लोग? हालांकि ये बातें थोड़ी आउट ऑफ द वे वाली हो गई हैं, लेकिन ये बातें मैं आपके सामने इसीलिए कर रहा हूँ बिकॉज इतना बड़ा शो बिग बॉस जैसा शो करने के बाद अगर ये लोग you know जो फेम मिला था उस फेम को और आगे नहीं बढ़ा पाए तो भाई क्या फ़ायदा रहा इतना बड़ा शो करने का। अगर आपको Instagram पर रील्स वगैरह बनानी है या फिर बिग बॉस के रिव्यूज़ ही करने हैं तो वो तो हम बिग बॉस में जाए बगैर भी कर रहे हैं। हाँ, लोग हमें Subscribe नहीं करते, लेकिन ढाई करोड़ के आसपास हमारे व्यूज़ आ चुके हैं, वो भी सारे ऑर्गेनिक। ना किसी सेलिब्रिटी को हमने इंटरव्यू के लिए बुलाया, ना किसी सेलेब को व्हाट्सएप पर मैं वीडियो भेजता हूँ कि भाई प्रमोट कर दो, प्रमोट कर दो, कुछ ना करता भाई, डंके की चोट पर सच बोलता हूँ और रियलिटी शो जो है ना इनकी असलियत आपके सामने लेकर के आता हूँ। शायद मेरा सच बोलना जो है वो यूट्यूब को भी चुभ जाता है, मेरे वीडियो उड़ा देता है, लेकिन जैसा कि मैंने ऑलरेडी इस वीडियो के स्टार्ट में रमी सर्कल का प्रमोशन करा, तो भाई यूट्यूब पर टिकना है ना तो प्रमोशन, एंडोर्समेंट ये सब कुछ करना पड़ेगा। और मैंने कुछ दिन पहले कहा भी था कि भैया सीधे पेड़ सबसे पहले काट दिए जाते हैं, तो जमाने के साथ थोड़ा सा उंगली टेढ़ी करनी पड़ेगी हमको। तो जैसे कि मैंने कहा वो रमी सर्कल वाला लिंक प्लीज़ उस पर क्लिक करना और खेल वगैरह लेना, थोड़ा मेरा भी फायदा हो जाएगा। भाई यूट्यूब पर टिकना है ना तो ये चीज़ें करनी पड़ेंगी, ठीक है।
तो हम कहाँ थे? हम बेबिका और इसके ऊपर थे। तो टास्क ये थी कि भैया एंजल्स जो है ना, इन्हें एकदम कूल काम कंपोज्ड रहना है। डेविल्स तो भैया उन्हें टास्क दी गई है, वो तो हद दर्जे की गंदगी फैलाएंगे, लेकिन इसको बेबिका को तो भैया मौका मिल गया अपने अंदर के डेविल को अनलीश करने का। रही एंजल्स की बात, तो एंजल्स में Manisha सबसे कमजोर एंजल रही। हालांकि जिस तरह से एपिसोड के एंड में ये Manisha रो रही थी, बहुत सारे लोग Manisha को सिंपैथी देंगे, बट मेरे मन में Manisha के लिए कोई सिंपैथी कहीं नहीं है, क्योंकि ये Manisha ही है जिसने डे वन से बेबिका को हर चीज़ में सपोर्ट करा था। और जब बेबिका जेल से छूट करके आई थी, आपने देखा था कितनी उछल उछल के बात कर रही थी। मैं उस एपिसोड की बात कर रहा हूँ जहां पर ये बेबिका ने जेल के अंदर खड़े होकर के फुकरा के प्रोफेशन वगैरह सब पर क्या क्या नहीं बोला था, लेकिन जैसे ही फुकरा ने पलटवार करा था तो ये भट्ट की बेटी को चीज़ें क्रास लग गई थी। और उसके बाद Manisha और बेबिका, उनकी जुगलबंदी आपको देखते ही बनती थी, क्या ज़बरदस्त इनकी बॉन्डिंग थी। तो Manisha के लिए हमारे मन में कहीं कोई सिंपैथी नहीं है, उसके साथ गलत हुआ है, लेकिन भैया जो गलत लड़की थी डे वन से, उसको आपने ब्लाइंडली सपोर्ट भी तो करा था, अब किया है तो भरो, पहले तो कहती थी और करो और करो। तो Manisha के लिए हमारे मन में कहीं कोई सिंपैथी नहीं है। बेबिका तो डे वन से ऐसी ही है, लेकिन Manisha को डे वन से बेबिका बहुत ज़्यादा पसंद थी। और ये बेबिका कितनी दोगली है, कहने को ये पाम रीडर है, फेस रीडर है, लेकिन ये हमेशा पहले तो लोगों को अच्छा अच्छा बोलती, फिर बाद में उन्हीं लोगों की धज्जियां उड़ा करके रख देती। बट आयरनी ये है कि मेकर्स को ऐसे ही लोग पसंद आते हैं, बिकॉज ऐसे लोग शो में कंटेंट लेकर के आते हैं। अदरवाइज शो क्या हो जाएगा, कोई सोफे पे पड़ा है, कोई नाक खुजा रहा है, कोई पिछवाड़ा खुजा रहा है, कोई हाँ अच्छा खाने में क्या बनेगा। तो बेबिका जो है वो कंटेंट दे रही है। हालांकि बेबिका का जो कंटेंट है ना वो घटिया है, वो फोर्स्ड है, वो क्लियरली दिख रहा है कि भैया उसे बोला गया है करने का तो वो कर रही है। लेकिन यही तो बिग बॉस है, कहने को लोग बोलते हैं कि रियलिटी शो है, लेकिन उसमें रियल वगैरह कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर जैसे ही ये Manisha हक करती है, ये बेबिका एकदम से धक्का दे देती है, पुश कर देती है, और बेबिका हमेशा चार्ज करके आती है। आपने एक दिन पहले भी देखा था, वो अभिषेक को उसने थप्पड़ मारा था या नाखून गाड़ दिए थे। हमेशा कभी बिल, बेलन से या पिलो से मारती रहती है। लेकिन मैंने कल भी कहा था कि ना अभिषेक इन बातों का मुद्दा बनाता है, ना ही एलविश ने वो मुद्दा बनाया था कि उसे पानी में साबुन मिला करके दे दिएगा। लड़के मुद्दा नहीं बनाते, लेकिन ये बेबिका तो छोटी छोटी बात पर ऐसे चिढ़ती है, ऐसे मतलब मारने पर आती है। अभिषेक के ऊपर भी आपने देखा था कैसे चार्ज करके गई थी, और Manisha के ऊपर तो भैया उसने हाथ भी छोड़ दिया, धक्का भी मार रही है, चेस्ट बम्प कर रही है, चोरी ऊपर से सीना चोरी कर रही है। और यहाँ पर एक चीज निकल के आती है, वो है Pooja Bhatt की घटिया और एकदम ही कतई जहरीली वाली सोच। Pooja Bhatt को हर चीज में बेबिका सही ही लगती है। अब Pooja Bhatt के लॉजिक देखिए, जैसे अभिषेक ने कहा कि भैया हमें रिएक्शन नहीं देना था, लेकिन टास्क में एक लिमिट होती है, फिजिकल नहीं होना था। अभिषेक ने यहाँ पर Manisha के लिए स्टैंड लिया। मैं अभिषेक को टोटली सपोर्ट करता हूँ, लेकिन एक चीज जिसके लिए मैं अभिषेक से सख्त नाराज हूं, और वो चीज ये है कि अभिषेक ने करारे जवाब क्यों नहीं दिए Pooja Bhatt को। जैसे ही Pooja Bhatt ने अतरंगी लॉजिक दिया कि यार ऐसा है कि अगर हिंसा होती तो बिग बॉस टोकते। अच्छा, बिग बॉस वाकई में टोकते? बिग बॉस ने आज तक कभी टोका है क्या अभिषेक को? और एलविश तो खैर बोलता ही नहीं है। हालांकि कल एलविश ने दिल जीतने वाला काम किया है, उसके ऊपर आते हैं थोड़ी देर के बाद।
लेकिन अभिषेक क्या वहां पर यह नहीं बोल सकता था क्या कि पूजा जी ये जैजना आप किसी और को देना? क्या बिग बॉस को ये नहीं दिखा था कि ये जो जिया है ये एलविश के पानी में साबुन मिला करके ला रही है? क्या बिग बॉस ने वहां टोका था क्या? क्या बिग बॉस ने जड और आकांक्षा को किस करने से रोका था क्या? ये दो ऐसे कांड हैं जिनके ऊपर सलमान खान ने कड़े रुख अख्तियार किए थे और जिया को भी झाड़ा था और जाड़ को भी झाड़ा था। क्या बिग बॉस ने आकांक्षा जाड़ को और जिया को पानी में वो साबुन मिलाने से रोका था क्या? तो Pooja Bhatt को यहाँ पर एक रियलिटी चेक मिलने की सख्त आवश्यकता थी, लेकिन मौके पर चौका कोई भी नहीं मार पाता यार। मैं मानता हूं कि बिग बॉस अक्सर टोक देता कि आप ऐसा मत बोलो वैसा मत बोलो, और जिस तरह से पुनीत को निकाला है बिग बॉस ने, तो बिग बॉस को ऐसे लोग कतई पसंद नहीं है जो कि बिग बॉस में रहकर बिग बॉस की ही धज्जियां उड़ा दें। पुनीत ने बिग बॉस की धज्जियां उड़ाई थी, ये जो बिग बॉस ने फर्जी रैंकिंग वगैरह दी थी तो उसकी धज्जी पुनीत ने उड़ाई तो पुनीत को उड़ा दिया। तो बिग बॉस जो है ना वो सिर्फ नाम के लिए रियलिटी शो है, वहां पर बहुत सारे डूज एंड डोंट्स होते हैं, जबकि एक रियलिटी शो में तो सब कुछ रियल होना चाहिए, अनफिल्टर्ड होना चाहिए, आपकी रियल साइड आनी चाहिए, आपके रियल ओपिनियंस आने चाहिए। लेकिन ये एक ऐसा रियलिटी शो जहां पर आपको पाबंदी है कि आप ये नहीं बोलोगे, Pooja Bhatt बाहर गई है आप इसके बारे में नहीं बोलोगे, वीकेंड पर किसको क्या बोला आप ये नहीं बोल सकते, आप ये पॉलिटिकल व्यूज एक्सप्रेस नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। तो जब तमाम सारी रिस्ट्रिक्शंस हैं तो उसमें रियल क्या रहा? तो यहाँ पर इसको फुकरा को मौके पर चौका मारना था कि पूजा जी ये जैज मत दो कि अगर हिंसा होती तो बिग बॉस रोक देते, बिग बॉस ने जिया को नहीं रोका था। इनफैक्ट बिग बॉस तब भी टोक सकता था कि एलविश पानी मत पियो, लेकिन क्या बिग बॉस ने रोका था? बिग बॉस ने कभी नहीं रोका। तो ये जैज जो दे रही थी ना Pooja Bhatt की, नहीं अगर हिंसा होती तो बिग बॉस रोकते, कैमराज हैं, यहाँ पर एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस कर गया फुकरा। अगर फुकरा बोल देता ना भाई तो Pooja Bhatt के गुर्दे छिल जाते, पैरों तले जमीन खिसक जाती कि हाय हाय एक ही बॉल पर क्लीन बोल्ड कर दिया इसने फुकरा ने, जनार्दन की बच्ची को भी और भट्ट की बच्ची को भी। तो ये जो टास्क थी ये डेविल जीत जाते हैं, और मुझे लग रहा है कि डेविल की जो टीम थी ना उसमें टीम की जरूरत ही नहीं थी, सिर्फ अकेली BEBIKA ही काफी थी। वो तो बाय डिफॉल्ट एक डेविल है ना भाई साहब, लेकिन आयरनी ये है कि ऐसे डेविल को Pooja Bhatt और बाहर बहुत सारे लोग ब्लाइंडली सपोर्ट भी करेंगे, जस्टिफाई भी करेंगे। और जैसे कि मैंने कहा कि Manisha के लिए मेरे मन में कोई सिंपैथी नहीं है, बिकॉज ये Manisha ही थी जो डे वन से BEBIKA के हर ब्लेंडर को साफ भी करती थी, ब्लाइंड सपोर्ट भी करती थी। तो जैसे कि मैंने कहा, किया है तो भरो, पहले तो कहती थी और करो और करो। तो यही होता है बिग बॉस के अंदर, एक टाइम के पक्के दोस्त ऐसे दुश्मन बन जाते हैं कि भैया कैरेक्टर असैसिनेशन कर रही है, मर्दों के पीछे भगती रहती है, मतलब हर लिमिट पार कर दी BEBIKA ने, लेकिन बिग बॉस कुछ भी नहीं बोला और ये सारी चीज़ें Pooja Bhatt को सुनाई तक नहीं दी। तो ये कितनी बायस्ड है Pooja Bhatt और कितनी फेक है, कितनी ज़्यादा नालायक है, ये आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। कोई अंधा भी होता ना तो वो समझ जाता चीख पुकार सुन करके कि कौन गलत है। अब Pooja Bhatt बोल देगी भैया वो तो डेविल थे, तो डेविल तो ऐसे ही होते हैं, डेविल ऐसे ही होते हैं, लेकिन आप तो डेविल नहीं थी ना, आप तो संचालक थी, आपको तो सारी चीजें दिखाई दे रही थी ना। लेकिन नहीं, और ये बिग बॉस भी देखो भैया इन डेविल्स के लिए वो पिज़्ज़ा वगैरह लेकर के आया। खैर ये जो डेविल वाली जो टास्क चल रही थी जहां पर बेबिका भर भर के डेविलपंती कर रही थी, वहां पर हमें एक डेविल के रूप में एक एंजल भी दिखाई दिया और वो था एल्विश। हालांकि एल्विश जो है ना वो सिर्फ नाम के लिए डेविल था, लेकिन डेविल वाली कोई हरकत करी नहीं है इसने, एल्विश ने। और ये चीज़ बेबिका, पूजा, इन सबको सीखनी चाहिए कि जस्ट बिकॉज कि आप डेविल बन गए हैं तो वाकई में आप डेविल नहीं है, आपको सिर्फ टास्क करनी है। आप बहुत क्रिएटिव आइडियाज़ लेकर के आ सकते थे, लेकिन पुश करना, कैरेक्टर पर जाना, मर्दों के साथ ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए थी। ये चीज़ आपको एल्विश से सीख लेनी चाहिए। वो झगड़ा भी होता है तो अपनी डिसेंसी बरकरार रखता है। जवाब अगर दिए उसने, हाँ अविनाश के साथ काफ़ी ज़्यादा बदतमीजी हुई, लेकिन जो फीमेल्स हैं वो चाहता तो जिया ने जो पानी दिया था उस पर मुद्दा बना सकता था, लेकिन नहीं, वो फलक ने टोका तो उसने बस प्यार से बोला था कि आप हमारे एनजीओ आ जाना, लेकिन उस बात के ऊपर भी इसकी लैंग्वेज ऐसी है वैसी है। खैर यहाँ पर ये जो डेविल टीम थी ये टास्क जीत जाते हैं, इन्हें कोल्ड ड्रिंक और पिज़्ज़ा की पार्टी मिलती है, लेकिन एल्विश टास्क जीतने के बावजूद वो पिज़्ज़ा वगैरह खाने से मना कर देता है। वो बोलता है कि भैया मेरा दिल नहीं लगता उन लोगों के साथ, भले ही वो डेविल बना दिया हो लेकिन डेविल वाले कोई हरकत करी नहीं थी। और हालांकि बिग बॉस ने बोला था कि ये पिज़्ज़ा पार्टी सिर्फ जीती हुई टीम के लिए, लेकिन फिर भी एल्विश अपने हिस्से का लेकर के आता है और अभिषेक, Manisha इन सबके साथ शेयर कर लेता है और दिखा दिया कि भैया भले ही आप डेविल बने हो लेकिन आप हकीकत में डेविल नहीं हो, थोड़ी इंसानियत जो है ना वो बरकरार रखनी चाहिए। एल्विश अगर डे वन से आता तो भाई उससे बेहतर कोई कंटेस्टेंट हो ही नहीं सकता था। लेकिन एल्विश क्या है कि मैं कल मैंने एक प्रेडिक्शन भी दिया है वो टॉप फाइव का, और मैंने कहा है कि एल्विश जो है वो कंटेस्टेंट नहीं है, वो एक गेस्ट के तौर पर ही आया है। अच्छा, गेस्ट से मुझे याद आया, सलमान खान ने वीकेंड के बारे में जाट को क्या बोला था, जाट तुम कोई गेस्ट नहीं हो, तुम एक कंटेस्टेंट हो। जब वो कोई गेस्ट नहीं है तो उसके लिए रूल अलग क्यों है? अगर वो कंटेस्टेंट है तो उसके ऊपर बाकी रूल अप्लाई क्यों नहीं होते हैं? कहने को तो बड़ी बड़ी बातें कर देता सलमान की कोई बायस्ड नहीं है, कोई भेदभाव नहीं होता है। आप एक तरफ बोलते थे अब्दू हमारे देश का मेहमान है, अब जड़ के लिए बोल रहा है जड़ तुम गेस्ट नहीं हो, तुम तो कंटेस्टेंट हो। अगर वो कंटेस्टेंट है तो भाई कंटेस्टेंट वाले सारे रूल अप्लाई करो ना, उसको बोलो हिंदी में बात करें और उससे सब हिंदी में बात करें, लेकिन नहीं तो कैसे बिग बॉस में ये सलमान और बिग बॉस मिलकर के पब्लिक को बेवकूफ़ बनाते हैं। उसके बाद लोग बन भी जाते हैं, तीन तीन घंटे डिबेट भी करते हैं, कई लोग तो इतने वेले हैं कि दिन भर लाइव फीड भी देखते रहते हैं। मेकर्स को ऐसे ही लोग तो चाहिए। जितने भी सोशल मीडिया के स्टार्स हैं जिनके मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं, बिग बॉस उन सब फॉलोअर्स को बिग बॉस के फॉलोअर्स के रूप में कन्वर्ट करना चाहता है और वो लोग ईजिली बिग बॉस के इस ट्रैप में फंस भी जाते हैं। दिन भर लाइव फीड भी देखेंगे, अपने एक फेवरेट सेलिब्रिटी के हिसाब से दिन भर ट्रेंड भी करेंगे, ट्वीट भी करेंगे, तीन तीन घंटे डिबेट भी करेंगे।
और ऐसे लोगों को बिग बॉस ईजिली चूतिया बना देता है ये बोलकर कि भैया आपके वोट से कंटेस्टेंट जीतते हैं, आप ही हैं असली बॉस, जनता असली बॉस। और ये भोले भाले लोग जो कि एक्चुअली में चूतिया नंबर वन है वो चूतिया बन भी जाते हैं, बिग बॉस के जाल में फंस जाते हैं। खैर ये डेविल वाली टास्क ये टीम डेविल जीत जाती है, जहां पर सिंगल हैंडेडली बेबिका सब पर भारी पड़ जाती है, पिज्जा पार्टी एंजॉय करते हैं। हालांकि ये बेबिका नाम की भैंस स्टार्ट में पानी में चली जाती है, गई भैंस पानी में छपाक। जब मॉर्निंग में माइक के साथ ये भैंस पानी में छपाक करके कूद जाती है, जहां पर ये बॉयज स्विमिंग पूल का आनंद लेते हैं, तो बेबिका भी आ जाती है बिकनी वगैरह डाल के, माइक के समेत वो कूद जाती है। वहीं जेड, जिसको कि सलमान खान ने वीकेंड पर टॉनिक दिया है, ट्यूशन दिया है, तो ये जेड जो है वो आशका के पीछे पड़ जाता है। इसको ओसीडी भी है, इसको जेड को साफ सफाई इतनी पसंद है भाई, इसको साफ सफाई इतनी पसंद है, शायद इसीलिए जिया ने वो पानी में साबुन घोल करके, साबुन से पानी धो करके एल्विश को पिलाया था क्या। जेड जो है ना वो एक नंबर का चूतिया प्राणी है, छोटी छोटी बात पर मुद्दे बनाता है और आशका को यूं ही खामखा में वो टारगेट करता है। जहां पर आवाज़ उठानी चाहिए वहां पर जेड की ज़बान नहीं खुलती है। तो मॉर्निंग में तो ये सारी ऐसी नॉर्मल रूटीन वाली चीज़ें होती रहती हैं, फिर बाद में वो टास्क आ जाती है और टास्क में रायता फैल जाता है, जहाँ पर टास्क टास्क में ये बेबिका अपने पर्सनल ग्रजेस खुन्नस निकालती रहती है। और Manisha बोलती भी है कि भैया ये औरत नहीं है, औरत के नाम पर कलंक है। कलंक तो है ये बेबिका, औरत के नाम पर भी, एस्ट्रोलॉजर के नाम पर भी, डेंटिस्ट के नाम पर भी।
आप भी कमेंट करके बताइएगा जिस तरह से मर्यादा की सारी हदें पार कर दी थी इसने बेबिका ने, टास्क को टास्क के दायरे में रहकर भी कर सकती थी वो, लेकिन नहीं, बेबिका को तो लाइसेंस मिल गया था। और I think उसके मन में शायद ये इच्छाएं थीं कि वो भड़ास निकाले, मार ले, कूट ले, तो डेविल पंथी की आड़ में बिग बॉस ने दे दिया रेड कारपेट बिछा करके, जा बेबिका जा, जी ले अपनी जिंदगी, निकाल दे सारी भड़ास, और वैसे भी तू है जनार्दन की बेटी, यानी कि तू ऑटोमेटिकली हो जाती है बिग बॉस की खास, तो तेरे सातों गुनाह माफ। चोरी ऊपर से सीना चोरी कर रही थी, कितना चिल्लाती है यार, चार्ज कर करके आती है। अभिषेक के ऊपर भी कितनी बार इसने फिजिकल हुई है, लेकिन बिग बॉस ने और खुद अभिषेक ने स्टैंड नहीं लिया, तो बिग बॉस तो वैसे भी ऐसे चीज़ों से कन्नी काट जाता है। खैर आपके क्या है ओपिनियन और आपकी क्या है फीलिंग्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और करें चैनल को सब्सक्राइब भी यदि आपने नहीं किया तो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आपने समय निकाला वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.